और इस कहानी की शुरुआत होती है केविन इलेवन के गैरेज से, जहां पर एक एलियन उसके गैराज में टेकीडॉन रोबोट्स को स्कैन करके उन पे स्टडी कर रहा था। उसी समय वहां पे केविन इलेवन भी आ जाता है और उस एलियन को चुपचाप अपने गैरेज से बाहर निकलने को कहता है। वो एलियन कुछ बोलता हुआ केविन इलेवन के पास आ रहा होता है और इतना ही देख के केविन उसके ऊपर में अटैक करता है, पर वो एलियन केविन इलेवन के हर एक वार को डिफेंड करके अपने आप को बचा लेता है और उल्टा ही केविन इलेवन पे अटैक करके उसे बेहोश कर देता है। जिसके बाद हमें यह पता चलता है कि वो एलियन केविन इलेवन या टेकेडोन रोबोट्स के पीछे नहीं, ओमनीट्रिक्स के पीछे लगा हुआ है। अगले दिन ग्वेन केविन के गैराज पे आती है और उसके ऊपर में काफी ज्यादा गुस्सा करती है और बोलती है कि हमने ये डिसाइड किया था कि तुम अब से अपने गैराज में नहीं सोने वाले। तभी केविन झटके से उठता है और ग्वेन को बचाने की कोशिश करता है, पर वो देखता है कि सुबह हो चुकी है और वो एलियन वहां से जा चुका है। जिसके बाद में केविन इलेवन ग्वेन को सारी बात बताता है कि वो एलियन एक वेपन मास्टर था जो कि टेकेडॉन रोबोट्स को बनाता है। ग्वेन केविन से कहती है कि हमने इससे पहले भी उन सारे रोबोट्स को हराया है। केविन सीरियस होके कहता है, लगता है तुम मेरी बातों पे ध्यान नहीं दे रही हो। मैं यहाँ पे टेकेडॉन रोबोट्स की बात नहीं, उनको बनाने वाले वेपन मास्टर्स की बात कर रहा हूँ, जो कि अपने प्लेनेट से कभी नहीं निकलते हैं और वो अब बेन और ऑमनीट्रिक्स के पीछे पड़ा हुआ है। जिसके बाद में हम बेन टेनिसन एंड जूली को एक साथ में देखते हैं। बेन जूली के साथ गेम खेल रहा होता है और कंप्लेन करता है कि मुझे इस गेम से काफी ज्यादा नफरत है। जूली बेन को ताने मारते हुए कहती है, सबके पास एलियंस वाली पावर नहीं होती है, हम जैसे लोगों को प्रैक्टिस से ही अपने आप को बेटर बनाना पड़ता है। बेन कहता है, अगर मेरे पास एलियंस वाली पावर है तो अब मैं उसका यूज करूंगा। और इतना ही कहने के बाद में वो खुद को एको एको में ट्रांसफॉर्म कर लेता है। एको एको में ट्रांसफॉर्म होने के बाद भी बेन जूली का सामना नहीं कर पाता और इन्हीं बातों के दौरान पे वहां पे वेपन मास्टर का स्पेसशिप आ जाता है, जूली के प्लेग्राउंड के ऊपर ही लैंड हो जाता है। जिसके बाद उस स्पेसशिप से वेपन मास्टर निकलता है और बेन के ऑमनीट्रिक्स को देख के कहता है कि ऑमनीट्रिक्स मुझे मिल चुका है। बेन एक नए एलियन को देखने के बाद में एको एको से खुद के डिफॉल्ट रूप में ट्रांसफॉर्म हो जाता है और कहता है कि तुम तो मुझे जानते ही होगे। वेपन मास्टर अल्टीमेट्रिक्स को स्कैन करता है और उसे पता चलता है कि वो बेन के डीएनए से जुड़ा हुआ है और वो बार बार अल्टीमेट्रिक्स को ओमनीमेट्रिक्स कह के बुला रहा था। बेन उसे बताता है कि ये पूरी तरीके से मेरे डीएनए से नहीं जुड़ा हुआ है और ये ओमनीट्रिक्स नहीं अल्टीमेट्रिक्स है। बेन के इतना ही कहते वो एलियन बेन के अल्टीमेट्रिक्स को स्कैन करना स्टार्ट कर देता है और कहता है कि ओमनीट्रिक्स से इसके पैटर्न काफी ज्यादा डिफरेंट है, जिस वजह से इसकी कंप्लीट जांच करने के लिए मुझे अल्टीमेट्रिक्स को ले जाना होगा। और इतना ही कहने के बाद में वो वेपन मास्टर बेन के ओमनीट्रिक्स को उठा लेता है। जूली बेन पे हार्म पहुंचाते हुए देख के उस पे बैडमिंटन से अटैक करने लगती है और बेन भी टेरा स्पिन में ट्रांसफॉर्म हो जाता है। जूली के अटैक के वजह से वेपन मास्टर एक डिफेंस सिस्टम को एक्टिवेट कर देता है। इतना ही देख के बेन जूली से कहता है कि यहाँ से दूर भागो और अपनी पावर्स का यूज करके उन सारे डिफेंस सिस्टम को डिस्ट्रॉय कर देता है और अपने डिफॉल्ट रूप में आके जूली को ढूंढने लगता है। लेकिन तभी वहां पे वेपन मास्टर आ जाता है और मॉलिक्यूलर वॉइस को एक्टिवेट करके बेन को पूरी तरीके से जकड़ के अपने स्पेसशिप में लेके चला जाता है। जूली उन्हें रोकने की कोशिश करती है पर नाकामयाब रहती है और उसी टाइम पे वहां पे केविन इलेवन एंड ग्वेन भी आ जाते हैं। जिसके बाद में हम वेपन मास्टर के स्पेसशिप के अंदर का नजारा देखते हैं, जहां पे बेन कैद हुआ होता है और कहता है कि तुम मुझे यहाँ से चुपचाप जाने दो, तुम जानते नहीं हो कि मैं कौन हूँ। तभी वेपन मास्टर बेन का पूरा बायोडाटा बेन के सामने रख देता है और बताता है कि नए डेटा के हिसाब से ओमनी मैट्रिक्स में काफी चेंजेस किए गए हैं। बेन उसे बताता है कि ओमनीट्रिक्स नहीं अल्टीमेट्रिक्स है। वेपन मास्टर कहता है कि हमें ऑर्डर्स मिले हैं गैल्विन टेक्नोलॉजी को छीनकर उसका फायदा उठाना है। जिसके बाद में वो अल्टीमेट्रिक्स को बेन के हाथों से अलग करने की कोशिश करता है, लेकिन सही टाइम पे बेन उसे बताता है कि अगर अल्टीमेट्रिक्स को तुम मेरे हाथों से अलग करोगे तो यहाँ पर एक धमाका होगा, जिसकी वजह से मैं और तुम दोनों ही मारे जाएंगे। वेपन मास्टर अपने एआई को कमांड देता है कि गैल्विन टेक्नोलॉजी को एक्सेस करके उसके सारे सिक्योरिटीज को हैक करके तोड़ दो। बेन वेपन मास्टर की बातों को सुन के हंसने लगता है और कहता है कि अल्टीमेट्रिक्स को कोई भी हैक नहीं कर सकता। वेपन मास्टर के एआई अल्टीमेट्रिक्स को हैक करना स्टार्ट कर देते हैं और धीरे धीरे उसके चारों वॉल को हैक कर लेते हैं। बेन ये देख के हैरान हो जाता है और साथ में ये भी कहता है कि ठीक है, भले ही तुम ये सब हैक कर पाओ पर तुम मास्टर कंट्रोल तक कभी नहीं पहुंच पाओगे। पर बेन के इतना कहने से पहले ही वेपन मास्टर अल्टीमेट्रिक्स के मास्टर कंट्रोल को भी हैक कर लेता है और सारे सिक्योरिटी फीचर को बंद कर देता है। जिसके बाद में वेपन मास्टर बेन के हाथों से अल्टीमेट्रिक्स को निकालने जाता है, लेकिन तभी एक अनाउंसमेंट होती है जिसमें उसका एआई बताता है कि स्पेसशिप के अंदर में एक एनोडाइटियन मौजूद है और तभी वहां पे ग्वेन एंड केविन भी टेलीपोर्ट होके आ जाते हैं और वेपन मास्टर के ऊपर में अटैक करने लगते हैं। और तभी वेपन मास्टर अपने आप को खुद के स्पेसशिप से कनेक्ट कर लेता है और ग्वेन एंड केविन के ऊपर में अटैक करना स्टार्ट कर देता है। जहां पर हमें यह पता चलता है कि वेपन मास्टर की टेक्नोलॉजी एनोडाइटियन के सामने फेल हो रही है और ये देख के ग्वेन केविन से कहती है कि तुम बेन की जान बचाओ, तब तक मैं इसे रोके रखती हूँ। वेपन मास्टर ग्वेन के ऊपर में काफी सारे अटैक्स करता है, पर ग्वेन अपने मैना पावर की हेल्प से उन सारे अटैक्स को डिफीट कर देती है। और वहीं दूसरी साइड केविन इलेवन बेन को उस लॉक से छुड़ाने की कोशिश तो करता है पर उसे छुड़ा नहीं पाता। बताता है कि इस लॉक में एक फोर्स फील्ड भी है जो कि बस मैना पावर की हेल्प से ही टूट पाएगा। ग्वेन केविन से बोलती है कि मैं ज्यादा देर तक इसे नहीं रोक सकती क्योंकि ये मेरे मैना पावर को भी अब डिफेंड कर रहे हैं। और इतना ही कहने के बाद में अपने मैना पावर का यूज करके बेन को उस लॉक से आजाद कर देती है। ये देखकर वेपन मास्टर उन सभी को प्लाज्मा एनर्जी में कैद कर देता है, पर बेन अपनी अल्टीमेट्रिक्स का यूज कर कर एलियन में ट्रांसफॉर्म होने की कोशिश करता है, पर अल्टीमेट्रिक्स के अंदर में कोई ग्लिच होने की वजह से उसकी जगह पर ग्वेन एंड केविन एलियन में ट्रांसफॉर्म हो जाते हैं। वेपन मास्टर ये देख के एक डिफेंस सिस्टम को एक्टिवेट कर देता है, जिसके बाद स्पेसशिप से ग्वेन एंड केविन इलेवन गिर जाते हैं और स्पेसशिप से उन दोनों को निकालने के बाद में वो बेन के ऊपर में वापस से अटैक करना स्टार्ट कर देता है, पर बेन जैसे तैसे करके वेपन मास्टर के आंखों में धूल झोंक के छिप जाता है। वहीं दूसरी साइड ग्वेन एंड केविन आसमान से काफी तेजी से नीचे गिर रहे होते हैं। ग्वेन डायमंड हेड में और केविन इलेवन जेटरे में ट्रांसफॉर्म था। ग्वेन उससे कहती है कि डायमंड हेड को उड़ना नहीं आता तो तुम मेरी जान बचाओ। जेटरे डायमंड हेड को बचाने की पूरी कोशिश करता है पर उसका निशाना हर बार चूक जाता है और तभी ग्वेन कहती है कि तुमसे कुछ ना हो पाएगा, मैं अपने मैना पावर का ही यूज करके खुद को बचा लूंगी। और जैसे ही डायमंड हेड के बॉडी में अपने मैना पावर का यूज करती है, मैना पावर का एक क्रिस्टल बन जाता है जिसके अंदर में जेटरे एंड डायमंड हेड फंस जाते हैं और जमीन पे गिर जाते हैं।
है।
और वहीं दूसरी साइड वेपन मास्टर अभी भी बेन को ढूंढ रहा होता है। बेन वेपन मास्टर को बार बार कहता है कि अल्टीमेट्रिक्स कोई वेपन नहीं है, जिसके बाद में वेपन मास्टर एक काफी इविल हंसी देके कहता है कि ऑमनीमेट्रिक्स अब तक का सबसे आधुनिक हथियार है और सोच कर देखो क्या होगा अगर एक पूरी सेना के पास अपना खुद का ऑमनीट्रिक्स हो। बेन कहता है कि ये सब मैं पहले सुन चुका हूँ और इतना ही कहने के बाद में बेन एक बार वापस से छिप जाता है।
है।
वेपन मास्टर बेन को ढूंढता हुआ कहता है कि ऑमनीट्रिक्स की सहायता से हमारी टेक्नोलॉजी में उन्नति होगा और वो काफी साल आगे की हो जाएगी।
हम
बेन कहता है कि ये सब तो ठीक है पर तुम्हारी टेक्नोलॉजी से तबाही मस्ती है उसकी जिम्मेदारी कौन लेगा।
बेन जो वेगा।
वेपन मास्टर बोलता है कि ये जानना हमारा काम नहीं है। इतना सुनते बेन कहता है कि शायद फिर इससे तुम्हें दिक्कत ना हो और वेपन मास्टर के ही बनाए हुए टेकेडॉन से बेन उस पर अटैक कर देता है, जिसके बाद बेन एक सेफ जगह पर छुपकर अल्टीमेट्रिक्स को चेक कर रहा होता है। तभी वो ग्वेन से कनेक्ट हो जाता है और उसे खुशी होती है कि ग्वेन एंड केविन ठीक है। ग्वेन बेन को कहती है कि कुछ करो क्योंकि हम तुम्हारे एलियन रूप में फंसे हुए हैं।
हैं।
जिसके बाद में बेन अल्टीमेट्रिक्स में छेड़छाड़ करता है और ग्वेन एंड केविन अपने डिफॉल्ट रूप में ट्रांसफॉर्म हो जाते हैं।
जिसके
केविन के थ्रू बेन का ठिकाना पूछे जाने पे अल्टीमेट्रिक्स के अंदर बेन के लोकेशन का होलोग्राम मिलता है, जहां पे उन्हें यह पता चल जाता है कि बेन अभी भी अर्थ पे मौजूद है।
से
बेन बताता है कि मैं एक टेकेडॉन फैक्ट्री में फंसा हुआ हूं, जिसके बाद में ग्वेन को यह पता चल जाता है कि ये फैक्ट्री हो ना हो वही होगा जहां पर वेलकैनिस पहले बेन के ऊपर में अटैक करता था।
है।
जिसके बाद में केविन, ग्वेन एंड जूली वहां के लिए निकल पड़ते हैं और दूसरी साइड हम देखते हैं कि वेपन मास्टर बेन को ढूंढ लेता है और उससे अल्टीमेट्रिक्स मांगता है और उसके ऊपर में अटैक करता है। बेन को लगता है कि अल्टीमेट्रिक्स अब फिक्स हो चुकी है और वो एलियन में ट्रांसफॉर्म होने की कोशिश करता है, पर अल्टीमेट्रिक्स अभी भी फिक्स नहीं हुई थी, जिस वजह से केविन एंड ग्वेन एक बार वापस से एलियंस में ट्रांसफॉर्म हो जाते हैं।
है। है।
क्योंकि केविन इलेवन वाइल्ड मट में ट्रांसफॉर्म हो गया था, जिस वजह से वो कार नहीं चला पा रहा था और उसकी गाड़ी क्रैश हो जाती है। पर गाड़ी क्रैश होने तक वो लोग टेकडाउन फैक्ट्री के पास में पहुंच जाते हैं, जहां पे ग्वेन बोलती है जब इस फैक्ट्री को मिलिट्री इतने दिन से नहीं हटा पाई तो इन एलियंस के दम पे हम क्या कर सकते हैं।
है।
अभी बेन एक बार वापस से अल्टीमेट्रिक्स का यूज करता है और वो लोग ह्यूमांगासौर एंड बेबिग में ट्रांसफॉर्म हो जाते हैं। पर वो लोग उस टेकडॉन फैक्ट्री को कुछ कर पाए उससे पहले बेन वापस से अल्टीमेट्रिक्स में छेड़छाड़ करता है और वो दोनों चक एंड नैनोमेक में ट्रांसफॉर्म हो जाते हैं।
हैं। अब
जिसके बाद में नैनोमेक यानी कि केविन ग्वेन यानी कि अपचक को समझाता है कि तुम्हारी पावर चाटने की है, अगर हमें इस फैक्ट्री के अंदर जाना है तो तुम्हें इसे खाना पड़ेगा केविन के लाख समझाने के बाद ग्वेन जैसे तैसे करके उस मशीन को खाना स्टार्ट कर देती है, पर हम देखते हैं कि वो मशीन अपने आप को रीहील कर रही होती है।
है।
जिसके बाद में नैनोमेक अपने साइज को और भी ज्यादा श्रिंक करके उस फैक्ट्री के अंदर में घुस जाता है ताकि वो उसे अंदर से ओपन कर सके। और वहीं दूसरी साइड हम देखते हैं कि वेपन मास्टर बेन को एक बार वापस से पकड़ लेता है और जैसे ही बेन के हाथों से अल्टीमेट्रिक्स को उतारने जाता है वहां पे नैनोमेक आके उसे शॉक देना स्टार्ट कर देता है। और वहीं दूसरी साइड अब चक यानी कि ग्वेन आके बेन के वायर्स को खाकर उसे आजाद कर देती है।
है। के।
नैनोमैक के बार बार अटैक के कारण वेपन मास्टर उसके ऊपर में स्लैप एक्टिवेट कर देता है।
और है।
डिफेंस सिस्टम एक्टिवेट होने के बाद नैनोमैक को वैसे ही पड़ता है जैसे कि घर में एक मक्खी मारी जाती है।
में। वे।
वेपन मास्टर बार बार टांग लड़ाने की वजह से काफी ज्यादा गुस्सा होता है और वो सारे टेकेडॉन्स को एक्टिवेट कर देता है ताकि वो एक साथ ग्वेन, केविन एंड बेन को ठिकाने लगा पाए।
है।
तभी ग्वेन के कहने पे बेन एक बार वापस से अल्टीमेट्रिक्स का यूज करता है और उन्हें नए एलियंस में ट्रांसफॉर्म कर देता है, जहां पर केविन इलेवन एंड ग्वेन नए एलियन में ट्रांसफॉर्म होकर टेकेडॉन रोबोट्स को तोड़ना स्टार्ट कर देते हैं।
है।
और इसी लड़ाई के बीच में बेन को कुछ याद आता है और वो कहता है कि शायद मैं बहुत बड़ा बेवकूफ हूं।
हैं।
जिसके बाद में बेन अल्टीमेट्रिक्स को कमांड देता है हार्ड रीसेट होने का। अल्टीमेट्रिक्स खुद को हार्ड रीसेट कर देती है, जिसके बाद में उसके सारे ग्लिचेस फिक्स हो जाते हैं। और वहीं दूसरी साइड ग्वेन एंड केविन भी अपने डिफॉल्ट रूप में ट्रांसफॉर्म हो चुके थे। तभी वहां पे वेपन मास्टर आ जाता है और ग्वेन एंड केविन को जंजीरें पहना देता है। ग्वेन अपने मैना पावर का यूज नहीं कर पाती क्योंकि इस बार उनके हथियार अपग्रेड हो चुके थे। जिसके बाद में वेपन मास्टर ग्वेन से कहता है कि तुम एनेडाइट हो और मैं तुम्हारा यूज अपने नए मशीनों को बनाने में करूंगा, और क्योंकि केविन इलेवन एक ऑस्मोशियन है तो अब हमें कोई भी रॉ मटेरियल बनाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। और जैसे ही वो उन दोनों पे अटैक करने जाता है, बेन फोर आर्म्स में ट्रांसफॉर्म होके वेपन मास्टर की काफी बुरी तरीके से पिटाई करता है। जिसके बाद में हम देखते हैं कि टीम टेनिसन वेपन मास्टर को हरा देती है और वो अपने स्पेसशिप को लेके चला जाता है। जूली बेन से पूछती है, क्या तुम्हें पक्का यकीन है कि ये वापस अल्टीमेट्रिक्स के पीछे नहीं आएगा? बेन बताता है कि केविन ने उसके कंप्यूटर को पूरी तरीके से बर्बाद कर दिया है और वो अब अल्टीमेट्रिक्स के पीछे नहीं आ सकता। तभी केविन मजाक करते हुए कहता है कि ये अपने प्लेनेट पे जाके ये नहीं कहेगा कि कुछ टीनेजर्स बच्चों ने इसे बुरी तरीके से मारा है। और इसी के साथ ये एपिसोड एंड हो जाता है।